Hello everyone, welcome back to my channel once again. So मैं Pankaj Kumar इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ Codeforces round 828 rated for div three का थर्ड प्रॉब्लम, जिसका नाम है traffic light. Okay, and इसी कॉन्टेस्ट का फर्स्ट एंड सेकंड प्रॉब्लम का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है एंड सेकंड प्रॉब्लम का वीडियो का लिंक ऊपर आपको आई बटन पे आ रहा होगा। सो अगर आपने नहीं देखा है तो आप एक बार जाके उसको देख लेना। ओके, सो थर्ड प्रॉब्लम पे मूव करते हैं, बट बिफोर that अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को Subscribe करना एंड वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लेना। ठीक है, थर्ड प्रॉब्लम स्टेटमेंट थोड़ा सा बड़ा है बट मैं आपको वन नोट पे आपको एक्सप्लेन करता हूँ तो आपको बेटर ढंग से समझ में आएगा। तो बेसिकली क्या है कि आपको यहाँ पे Traffic Light के बारे में बोला गया है एंड जिसपे सिग्नल रेड, ग्रीन और येलो, तो रेड को स्मॉल आर इंग्लिश अल्फ़ाबेट के, ग्रीन को स्मॉल जी एंड येलो के लिए स्मॉल वाई के लिए यूज किया जा रहा है। ठीक है, तो ये तीन तरह के Traffic Light होगा। और Traffic Light जो है लाइक जो जल रहा है, ब्लिंक कर रहा है, जिस भी तरीके से ग्लो कर रहा है, वो एक ऑर्डर में है और हर एक इन सेकेंड के बाद वो ऑर्डर वही सेम रिपीट होता है। तो जैसे यहाँ पे स्ट्रिंग जो बोल रहा है कि फर्स्ट रेड जल रहा, उसके बाद दो बार ग्रीन जल रहा, फिर रेड जल रहा और फिर येलो जल रहा। तो ये पाँच हो गए और ये पाँच पाँच सेकेंड पे यही चीज़, ये चीज़ें रिपीट हो रही है बेसिकली, ये कहना है। तो ये जैसे ही स्ट्रिंग खत्म होगा फिर से फर्स्ट वाले से स्टार्टिंग से शुरू हो जाएगा और ये हर बार आपको रिपीट होता रहेगा। अब आपको क्या है, आपको रोड को क्रॉस करना है बेसिकली, एंड जब भी ग्रीन होगा तभी आप क्रॉस करोगे, जाहिर सी बात है। मतलब जो ऑब्वियस आपका जो आ, कलर का जो इन्फॉर्मेशन होता है वो यहाँ पे वेनिश नहीं है। ठीक है, तो रेड कहने का मतलब आपको रुकना है, वाई येलो जो आपको रेडी है एंड जो भी ग्रीन है तो आपको जाना है, तो ग्रीन पे ही जाना है ओनली ना। ठीक है, तो ये भी है। तो यहाँ पे बोला हुआ है कि आपको रोड को क्रॉस करना है जबकि ग्रीन ऑन होगा तब, एंड आपको स्ट्रिंग से पता है कि कौन सा कलर कब जलने वाला है, कौन सा कलर का अब मतलब ग्लो होगा, रोड रोड क्रॉस करना है या नहीं करना है। ठीक है, बट आपको नहीं पता है कि करंट अभी टाइम क्या चल रहा है। मतलब कि जो अभी जैसे कि रेड अगर ग्लो है तो रेड ये वाला ग्लो हो रहा है या इस पोजीशन के लिए रेड ग्लो हो रहा है, तो अगला क्या होगा ये आपको नहीं पता। तो अभी अगर आपको दिखा कि रेड है तो ये कुछ भी हो सकता है, दोनों में से कोई भी पोजीशन वाली रेड हो सकती है। तो उसके हिसाब से इन्फॉर्मेशन आपको आगे फिर मिलेगा। ठीक है, तो अब आपको बताना है कि मिनिमम कितना समय लगेगा कि कोई भी कोई भी सिग्नल वाला पोजीशन, अभी अगर करंट रेड है तो कोई भी रेड हो, आप उतने सेकंड में तो एटलीस्ट पार कर ही जाओगे रोड को। एंड ये दिया हुआ कि एटलीस्ट वन जी जो होगा, मतलब एटलीस्ट वन ग्रीन जो होगा वो आपको स्ट्रिंग में प्रेजेंट होगा। अगर वन ग्रीन नहीं रहा तो मतलब कि कभी ग्रीन ही नहीं होगा, तो आप रोड पे वेट करते रह जाओगे। तो इसलिए है कि एटलीस्ट वन ग्रीन तो है, मतलब आप रोड को <coughs> रोड को आप ऑब्वियसली क्रॉस करोगे, ये दिया हुआ है। तो मिनिमम जो है वो कितना टाइम लगेगा, ठीक है, ये समझ गए क्वेश्चन। अब देखो क्या होगा यहाँ पे, R double G R and Y, ये दो आर है, एक करेक्टर दिया हुआ जो करंट आपका सिचुएशन बता रहा है बेसिकली सी, ठीक है। तो अभी यहाँ पे फर्स्ट टेस्ट के, के जैसा ही लेते हैं हम, करंट करेक्टर आपका आर है, मतलब करंट सिग्नल आपका अभी रेड है, ठीक है। तो अभी बोल रहा है कि करंट सिग्नल रेड है तो यहाँ या यहाँ में से कोई भी हो सकता है। तो बेसिकली इससे जितना टाइम लगेगा वो नंबर एक्स होगा, लेट सपोज एक्स वन है और इससे लेट सपोज आपको X two number of second लग रहा है, ठीक है। अब बोलोगे आप इससे एक्स टू कैसे लग रहा है, इससे तो आपको समझ में आ रहा है कि चलो भाई यहाँ पे तो जस्ट एक सेकेंड में आपको मिल जाएगा। तो आपको मैंने फर्स्ट स्टार्टिंग के क्वेश्चन में क्या बोला गया था कि ये चीज़ें बार बार रिपीट होगी, तो R G G R Y, R G G R Y, ये इनफाइनाइट टाइम ऐसे चल रहा है, ये सिग्नल तो हमेशा चलता रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आर है तो आर के बाद वाई यहाँ पे ख़त्म हुआ, तो ये अगला शुरू होगा अब यहाँ से, मतलब ऐसा कुछ है जो यहाँ दिख रहा है वो बेसिकली समझो कि यहीं से शुरू हो रहा है। तो आर उसके बाद जी, ये तो मिल गया। तो कहीं ना कहीं स्ट्रिंग में कहीं ना कहीं तो वन होगा, एक बार जो आपको दिया हुआ कि है तो वो तो आपको मीट करना है। अगर आगे फॉरवर्ड नहीं मिल रहा तो इसके बाद ये सेकंड वाले अकरेंसेस में फिर आप समझ सकते हो, या पीछे से स्ट्रिंग को देखो तो ऐसे मिलेगा आपको, ठीक है। तो इस वाले के लिए देखोगे तो एक सेकेंड लग रहा और इस वाले के लिए देखोगे तो तीन सेकेंड लग रहा। तो बेसिकली जितने सारे आपको पॉसिबिलिटीज हैं इन सब का मैक्स जो होगा वही मीन होगा। तो इससे ज़्यादा समय में तो आप पहुंच ही जाओगे, ठीक है, इससे अब ज़्यादा समय में तो आप पहुंच जाओगे वहाँ आराम से। तीन में अगर पहुंच गए तो चार में भी पहुंचे हैं, हम एक सेकंड वेट कर लेंगे वहीं पे खड़े होके। तो मिनिमम टाइम तो तीन है, लेकिन ये जो मिनिमम है ये बेसिकली आपके सारे अकरेंसेस का मैक्सिमम है। ये कह रहा है कि एक सेकंड में पहुंच जाएंगे, यहाँ अगर आप खड़े होते इस वाले पोजीशन पे होते तो आपको तीन सेकंड में पहुंचते हैं, ठीक। तो आपको पता है नहीं, तो हम सेफ जोन के लिए हमेशा मैक्स वाले टाइम पे लेंगे कि अगर एक भी होता आंसर तो भी सही है, तीन होगा तो भी सही है, समझ रहे हो, ये चीज़ है। अब ये है कि हर एक आर के लिए हम निकालेंगे कैसे, तो कंस्ट्रेंट पर अगर ध्यान दोगे तो ten power four and ten power five, तो आपको बेसिकली लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी से आगे नहीं बढ़ना, एक तो पहला ये आपको हिंट मिलता है यहाँ पे, ठीक है। तो हमारा सॉल्यूशन भी उसी वे में रहेगा आपका, ठीक है। तो अब आपका सॉल्यूशन पे देखते हैं जरा, सॉल्यूशन क्या होगा इसके लिए देखते हैं। देखो ये स्ट्रिंग है, लेट सपोज जो आपका स्ट्रिंग है और यहाँ पे करेक्टर मैं ले लेता हूँ सी आपका जो है वो आर ही है। अब मैं आर वाई जी जी कुछ भी अपने मन से ले रहा हूँ, R R R G G G R Y ऐसा कुछ।
सॉरी, तो हाँ, तो बेसिकली अब देखो क्या करना। अब हर एक जहाँ पे आर है आप वहाँ पे समझो कि आप खड़े हो, ऐसा कुछ ऐसा पे यहाँ पे आप खड़े हो, यहाँ पे आप हो, यहाँ पे हो, यहाँ पे, ये ये सिचुएशन में से कोई भी हो सकती है। आपको क्या करना है, इन सब पोजीशन का जो भी आंसर है उन सब का मैक्स, मतलब उन सब का मैक्स जो होगा वो आंसर है आपका, ठीक है। अब देखो इस चीज़ को यहाँ पे कलर चेंज कर लें पहले मैं। हम्म, इस आर के लिए अगर कैलकुलेट बैठेंगे करने हम तो दो पॉसिबिलिटीज है, या तो इसको कहीं आगे जाके ऐसे बाई मिल, सॉरी जी मिल रहा होगा, तो यहाँ से एक स्टेप आगे जाने पे इसको जी मिल रहा होगा, ठीक, और नहीं तो इस पूरे स्ट्रिंग का अगर देखो लेट सपोज इसकी बात अगर होती, इसको आगे कहीं इस पर्टिकुलर आर के लिए ऐसे आगे कहीं एक स्टेप पे जाके इसको जी मिल रहा होता, और नहीं तो ये पूरा का पूरा यहाँ तक लास्ट लास्ट तक ये पूरा जाएगा और यहाँ से जो फर्स्ट वाला जी है वो इसको मिल जाएगा। तो लेट सपोज यहाँ पे कुछ एक्स डैश स्टेप लगता, ये जिस भी पोजीशन पे है आई पोजीशन पे है, तो टोटल आपका ये आई प्लस वन हो जाएगा उस केस में, number of step, number of second, ठीक। तो इसके बाद भी कोई और आर होता तो अगर वो उसके लिए इस केस में देखते हैं जो कि खत्म, इसको लास्ट तक भी नहीं मिल रहा, तो इसके बाद भी अगर कोई आर होता ऐसा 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 और सब समझो आर ही है, इन सबको कौन सा जी मिलता, ये फर्स्ट जी मिलता। तो अगर इस आर को आगे कहीं पे जी नहीं मिल रहा है तो उसका जो जी मिलेगा वो पूरे स्ट्रिंग का जो सबसे फर्स्ट जी होगा I plus one I ith position पे, वही जी मिलेगा, ठीक है। तो इस आर के लिए क्या पॉसिबिलिटीज है, इस आर के लिए पॉसिबिलिटीज है कि कहीं आगे जाके इसको जी मिल रहा होगा, पहला जो जी मिलेगा वही होगा, आगे यहाँ पे ग्रीन होती तो पहुंच ही जाएगा, इसके लिए इस आर के लिए पहुंच जाएगा। तो इस आर से इस जी के बीच में जितने आर होंगे उन सब का यही जी होगा, ये चीज है। और अगर नहीं मिलता तो सब के लिए फिर ये फर्स्ट वाला पोजीशन का जी होगा। तो हर एक के लिए दो पॉसिबिलिटीज, अगर आर आगे आगे जी कहीं मिल गया तो ठीक, और नहीं मिला तो हमेशा जो फर्स्ट पोजीशन है वो आपको मिलेगा, ठीक है। अब देखो यहाँ से लेट सपोज यहाँ तक आप ये, इस आर के लिए जी मिल गया, तो बेसिकली आपको क्या देखना है, अब सीधे आप यहाँ से यहाँ तक चेक कर लिए, ठीक है, तो अभी इन सब आर का जो होगा वो इससे कहीं ना कहीं मिनिमम होगा, इस आर के लिए इस इससे हमेशा मिनिमम होगा, और आपको क्या लेना है, मैक्सिमम लेना है। तो इस आर को चाहो तो आप सीधा सीधे स्केप कर दो, अगर इसका तीन सेकेंड लग रहा है तो इसको ऑब्वियस बात है कि दो सेकेंड लगेगा, इसके लिए एक सेकेंड लगेगा, ऐसा कुछ जाएगा केस, ठीक। तो इस सबको स्केप करो और सीधा आप यहाँ से इस जी पर जंप करोगे, जी के आगे वाले कैरेक्टर पे यहाँ पे जंप करोगे एंड फिर खोजोगे कि मुझे जी कहाँ मिल रहा है, जी मिला, ठीक। फिर से आप डायरेक्ट अब यहाँ पे जंप कर जाओगे एंड बीच वाले को चेक नहीं करना, बीच वाला स्केप हो गया, अब सब खत्म हो गया। आपको समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि मेरा मेरा क्वेश्चन के हिसाब से क्या होगा कि जो मैक्सिमम होगा इन सब का वो मेरा आंसर होगा, और हमें पता है कि इस वाले रेंज से तो, इस वाले वैल्यू से तो हमेशा ये सब की वैल्यू कम आएगी, क्योंकि इसके एक सेकेंड या दो सेकेंड, एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ सेकेंड के बाद है वो, तो उसकी वैल्यू उतनी कम जाएगी, तो कम वाले को हमें स्केप कर देना है, ताकि क्या होगा आपका जो, अगर आप बिग ओ एन स्क्वायर जैसा अप्रोच आप सोच रहे हो, ये आपको कॉम्प्लेक्सिटी डिक्रीज होकर बिग ओ एन पे आ जाएगी। तो हम हर एक कैरेक्टर को सिर्फ एक ही बार ट्रेवर्स मैक्सिमम करेंगे, ठीक है। एंड अब आपको हो कि ये पीछे वाले को क्या करोगे, तो आप सेपरेटली फर्स्ट वाले कैरेक्टर के लिए निकाल लो कि सबसे फर्स्ट कैरेक्टर स्ट्रिंग का क्या है, कौन से पोजीशन पे है, सॉरी ऐसा क्या नहीं है, सबसे फर्स्ट कैरेक्टर जी जो है वो किस पोजीशन पे है, तो आई एथ पोजीशन पे, लेट सपोज मैंने इसको फर्स्ट नाम के वेरिएबल में रखा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये बता रहा है कि फर्स्ट नाम के वेरिएबल में है। तो अगर इस आर को आगे जी नहीं मिला, नहीं मिला तो एक तरह का लेट सपोज मैं फ्लैग रख रहा हूँ जो बताएगा कि आगे मुझे जी मिला है या नहीं, तो पूरा स्ट्रिंग खत्म हो गया लेट सपोज, और आपको फ्लैग में आपका जीरो ही है। मीन्स इसके लिए क्या होगा, इसके लिए ये डिस्टेंस भी काउंट होगा और ये जो फर्स्ट है वो डिस्टेंस भी काउंट होगा। तो first plus one, first index बता रहा है और डिस्टेंस के लिए फर्स्ट प्लस वन, तो ये इसके लिए होगा। और इसी तरह सबको कैलकुलेट करके उसका जो मैक्स होगा वही आपको प्रिंट करना है। मैं आपको कोड दिखाता हूँ इसका। ओके, तो स्ट्रिंग कैरेक्टर इन सारा कुछ इनपुट यहाँ पे ले लिया। अगर जी ही है तो ऑब्वियसली ये तो जीरो होगा, ठीक है। ग्रीन है और आपको ग्रीन मतलब ग्रीन अभी है ही आपका दिया हुआ, तो आप जस्ट क्रॉस कर जाओगे एंड आपको कोई भी टाइम वेस्ट नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें दिया हुआ क्वेश्चन में कि, कि आपको जो क्रॉस करने के रोड में आपको उसके उसके बीच में कोई टाइम टाइम गैप नहीं हो रहा, तो उस केस के लिए आपको आइडियल जीरो यहाँ पे लेके चलना, तो ये जीरो हो जाएगा उस केस में। प्रॉब्लम तभी होगी जब कैरेक्टर सी एच जो है वो आर या वाई होगा। तो मैंने first equal to minus one initialize किया, आप इसको कुछ भी इनिशियलाइज कर लो, क्योंकि एटलीस्ट वन जी तो होने वाला है, तो इस फर्स्ट की वैल्यू अपडेट यहाँ पे होगी एंड वहाँ पे ब्रेक हो जाएगा। तो पूरे स्ट्रिंग में जो फर्स्ट जी की अकरेंसेज है उसकी पोजीशन, उसके इंडेक्स को मैंने जीरो बेस्ड इंडेक्स को मैंने फर्स्ट में रखा। तो जब मैं डिस्टेंस काउंट करूँगा तो ये फर्स्ट प्लस वन लूँगा आगे, ठीक है। अब मैं स्ट्रिंग में चेक कर रहा हूँ, जहाँ भी ये पर्टिकुलर कैरेक्टर जो दिया हो, जैसे रेड दिया है तो पर्टिकुलर एस आई में जहाँ जहाँ रेड आया, आर आया, तब मैं क्या करूँगा, अब मैं आगे चेक करूँगा कि जी कहाँ मुझे मिल रहा।
तो J plus sorry I plus one से शुरू होगा और एन तक जाएगा। एंड काउंट रख रहा हूँ मैं number of second and flag रख रहा हूँ कि आगे मुझे मिलती है या नहीं मिलती है। तो पता चला जी मिला ही नहीं, तो उसके लिए क्या होगा, मैं दूसरा कंडीशन जो बताया था फर्स्ट वाले इंडेक्स के लिए उसको मिलेगा, ठीक है। तो ये आया है, काउंट इंक्रीज हुआ, जैसे ही जी मिला ब्रेक एंड फ्लैग की वैल्यू अपडेट हो गई, तो एंड I भी अपडेट हो गया। मैंने क्या बोला, इसके बाद की जो सारी आर अगर एग्जिस्ट कर भी रही होगी अगर, तो उन सबको दो तरह की पॉसिबिलिटीज है, या तो आर, जो कैरेक्टर सी एच है वो आ रही होगी आगे में तो उससे वैल्यू हमेशा कम आएगी, इससे वैल्यू कम आएगी तो आप उसको स्केप कर देना, और अगर नहीं आ रही होगी तो फिर ज़रूरत ही नहीं कैलकुलेट करने का। तो सीधा सीधी मैं जंप कर गया, स्किप कर गया यहाँ इन सब वैल्यूज़ को। तो अपडेट कर दिया आई को, फ्लैग है मीन्स कहीं मिला है मुझे जी, तो आंसर के साथ मैक्सिमाइज किया, अदरवाइज नहीं फ्लैग मिला तो क्या होगा, काउंट तक तो हम गए और वन प्लस फ्लैग क्या होगा, फ्लैग इंडेक्स मैंने बोला था, फ्लैग सॉरी फर्स्ट जो है वो इंडेक्स बता रहा है, वन प्लस फर्स्ट करेंगे तो क्या होगा, आपको मिल जाएगा number of steps, number of second. तो इसके साथ मैक्सिमाइज किया एंड सबको मैक्सिमाइज करने के बाद आपको आंसर में जो होगा वो मैक्सिमम होगा, सारी पॉसिबिलिटीज़ की मैक्सिमम जो होगी वो आंसर में होगी, और यही आपको क्वेश्चन में पूछा जा रहा। तो बेसिकली वो जो मैक्सिमम होगा ये मिनिमम इसका होगा। तो यही minimum number of time assured करता है कि किसी भी पोजीशन पे उस पार्टिकुलर कैरेक्टर के हो, आप रोड को इतने मिनिमम सेकेंड में तो क्रॉस कर ही जाओगे, ठीक है। ओके, तो आई होप आपको समझ में आया होगा एंड अगर कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। एंड इस क्वेश्चन का लिंक एंड कोड का लिंक, telegram channel का लिंक सब आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाकर देख लेना। ओके, एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट बॉक्स में मुझे बताना कि आपको इसका सोल्यूशन कैसा लगा है, ठीक है। दोस्तों के साथ शेयर शेयर कर सकते हो, आप चैनल पर नए हो तो Subscribe कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल now bye bye.